नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M. S. SSC NOTES में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग SCIENCE के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो आपको पता है कि आपके एग्जाम के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा। और क्या करना है आपको, आप हमारे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले नीचे आपको लाल डब्बा दिख रहा होगा, उस पर आप क्लिक कर सकते हैं। साथ में एक घंटी भी आ गई होगी, आप उसको भी दबा दीजिए, जिससे क्या होगा कि जैसे मैं अगला वीडियो आपको अवेलेबल कराऊंगा तो आपको क्या होगा, उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो शुरू किया जाए आज का टॉपिक, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि जैव विकास का आधुनिक सिद्धांत किन दो सिद्धांतों के समीकरण पर आधारित है? जैव विकास का आधुनिक सिद्धांत, तो कोशिश करिए आप लोग आंसर बताने की, देन आपको आंसर तो मिलेगा ही। सो, क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा डार्विनवाद एवं डी ब्रिज का ऊपर परिवर्तन सिद्धांत। ठीक है, डार्विनवाद एवं डी ब्रिज का उत्परिवर्तन सिद्धांत। आगे देखते हैं, फिलोसफी जूलॉजिक पुस्तक के लेखक कौन है? फिलोसॉफी, फिलोसफी है, ठीक है, फिलोसफी जूलॉजिक, जूलॉजिक पुस्तक के लेखक कौन है? इसका आंसर बताइए। तो फिलोसफी जूलॉजिक तो कौन है? विजमान है। कौन है? विजमान, विजमान होगा, विजमान है, हिंदी में विजमान लिखा रहता है। आगे देखिए, फेन प्लवन विधि के शुद्धिकरण के लिए किस अयस्क का प्रयोग होता है? फेन प्लवन विधि आप लोगों में पढ़ा होगा अपने इंटर में, हाई स्कूल में, फेन प्लवन विधि के बारे में कि जब आप अयस्कों का शुद्धिकरण करते थे, होता था ना कि कॉपर निकालना है, लोहा निकालना है, तो किस अयस्क का प्रयोग होता है? तो ये होता है सल्फेट अयस्क। कौन सा? सल्फेट अयस्क का प्रयोग होता है। ठीक है, आगे देखिए अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन आपका है कि कॉपर का, सॉरी कॉपर हिंदी में लिखा हुआ है तो है ना, तो कॉपर का सबसे प्रमुख अयस्क क्या है? तो आप लोग थोड़ा कोशिश करें, आप लोगों को पता भी होगा कि कॉपर का अयस्क कौन कौन सा होता है। तो सबसे जो इंपॉर्टेंट अयस्क है जिसमें सबसे ज्यादा कॉपर निकलता है वे कौन सा अयस्क है? तो वे आपको पता होगा वे कौन सा है, चैक्लोपायराइट। ठीक है, चैक्लोपायराइट। ठीक है, चैक्लोपायराइट में क्या है, कॉपर का सबसे एक इंपॉर्टेंट क्या है, अयस्क है। आगे देखिए, विद्युत ऊर्जा नापने की इकाई क्या है? यह तो पता होगा आप लोगों को, तुरंत बता देंगे, है ना। तो बता दीजिए फिर क्या होगा, विद्युत ऊर्जा को नापने की इकाई क्या है? तो वे है हमारा वाट घंटा मीटर। क्या है? वाट घंटा मीटर, या इसको हम यूनिट भी कहते हैं, है ना। हमारे घर में जो बिजली आती है यूनिट में आती है, तो उस यूनिट को हम अगर साइंटिफिक रूप से देखें तो क्या उसको कहते हैं? उसको हम कहते हैं वाट घंटा मीटर, है ना। तो एक मिनट, एक यूनिट का भी ये मतलब होता है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो आगे देखते हैं, मानव रुधिर वर्ग की खोज सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने की थी? रुधिर वर्ग ब्लड ग्रुप है ना, तो इस ब्लड ग्रुप के आविष्कारक कौन थे, मीन्स किन्होंने खोजा था, तो उनका नाम बताइए, बताओ जल्दी, कौन है? लैंडस्टीनर, ठीक है। तो लैंडस्टीनर को ब्लड ग्रुप के फादर कहा जाता है, मीन्स इन्होंने ही ए बी सी डी जो है ना, ब्लड ग्रुप वगैरह, A A B A B B, तो ये सारी चीजें क्या है, इन्होंने ही ली हुई है। आगे देखिए आगे, तो रुधिर का थक्का बनाने वाली रुधिर कणिका का क्या नाम है? रुधिर का धक्का, आप लोगों को पता होगा कि जब जैसे चोट लग जाती है ना, तो क्या होता है, जब ब्लड फ्लो होने लगता है तो कोई एक ऐसा विटामिन होता है, कुछ ऐसे कणिका होती हैं जिनके कारण क्या होता है कि खून रुक जाता है कुछ टाइम बाद, है ना। तो वो रीज़न क्या है, मीन्स क्या, कौन सा ऐसा चीज़ है जो इसमें हेल्प करता है, तो ये होता है हमारा प्लेटलेट्स। क्या होती हैं वे? प्लेटलेट्स होती हैं और विटामिन के, ठीक है, जो विटामिन के होता है वे क्या करता है, हेल्प करता है खून, सॉरी खून का थक्का बनाने के लिए, ठीक है। और प्लेटलेट्स का भी क्या होते हैं वे कणिकाओं, अगर कणिकाओं की बात करें तो प्लेटलेट्स और विटामिन की बात करें तो विटामिन के। आगे देखिए अगला क्वेश्चन कि एड्स का पूरा नाम क्या है? आप लोग पता होगा एड्स, सो बहुत ही भयानक बीमारी होती है, तो बताइए एड्स का पूरा नाम क्या होता है? तो इसका नाम है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। क्या होता है? ए फॉर होता है एक्वायर्ड, आई से होता है इम्यूनो, इम्यूनो और डी से होता है डिफिशियंसी एंड एस से होता है सिंड्रोम। ओके, एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है? Acquired immuno deficiency syndrome. Next देखिए अगला क्वेश्चन, कृत्रिम विधि से श्वास कब दिलाई जाती है? कृत्रिम विधि मूवीज में देखा होगा, जब क्या होता है कि कोई डूब जाए तो क्या होता है, उसको कृत्रिम श्वास दी जाती है, है ना, माउथ टू माउथ। तो ये जो सांस दी जाती है कब दी जाती है, तो पता होगा आपको दम घुटने पर। कब? दम घुटने पर दी जाती है, है ना। तो कृत्रिम श्वास का मतलब समझ गए होंगे आपको। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, प्रगलन क्या है? प्रगलन क्या है? व्हाट इज प्रगलन? सो बताइए प्रगलन क्या है? प्रगलन एक धातु निष्करण की एक विधि है। कोई भी अयस्क होता है उससे हम जब धातु निकालते हैं तो उसको क्या कहते हैं? प्रगलन कहते हैं, याद रहेगा। आगे देखिए, जल की स्थायी कठोरता को दूर करने की मुख्य विधि कौन सी है? जल की स्थायी कठोरता को दूर करने की मुख्य विधि कौन सी है? तो ये विधि है हमारी परम्यूटिट विधि। क्या है? परम्यूटिट विधि। आगे देखिए, अमोनिया के दो उपयोग बताना है, तो what is the uses of ammonia? तो बताइए दोस्तों, अमोनिया का दो प्रयोग कहाँ कहाँ करते हैं अमोनिया का यूज? सोचिए थोड़ा सा।
दिमाग घुमाइए, नहीं पता है तो देखिए क्या होगा। पहला, नाइट्रिक एसिड के निर्माण में नाइट्रिक एसिड का यूज जब हम मैन्युफैक्चर करते हैं, जब बनाते हैं तो कहाँ क्या यूज होता है हमारा? अमोनिया यूज होता है। और दूसरा क्या होता है? यूरिया, अमोनिया सल्फेट आदि के उर्वरक बनाने में, उर्वरक। ओके, गॉट इट। आगे चलते हैं। आयतन की दृष्टि से वायुमंडल का कितना प्रतिशत भाग आणविक नाइट्रोजन है? According to the volume of atmosphere बताना है कि कितने परसेंट पार्ट जो है वे आणविक नाइट्रोजन है। तो क्या है? 78%। पता होगा आपको, 78% क्या है हमारे वायुमंडल में नाइट्रोजन है। आगे देखिए, लाल फास्फोरस किस फास्फोरस की अपेक्षा कम क्रियाशील तथा अम्ल विलेय है? लाल फास्फोरस, रेड फास्फोरस किस फास्फोरस की अपेक्षा कम क्रियाशील तथा अम्ल विलेय है? तो बताइए दोस्तों। तो वे है श्वेत फास्फोरस, ठीक है, जो व्हाइट फास्फोरस होता है। आगे देखिए, लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, तो इसको तो जरूर अटेम्प्ट करना है आपको कि मिट्टी में क्षारकत्व को घटाने के लिए किसका प्रयोग किया गया है या किया जाता है? तो सोचिए इसके बारे में, क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर होगा जिप्सम का। किसका? जिप्सम। नाम सुना होगा लोगों ने, जिप्सम का यूज होता है। सो, ये है हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए नीचे कमेंट करके हमें जरूर बता दीजिए। 15 क्वेश्चंस हैं तो आप लोगों ने 10, 12, 15, 15 में 15 किया तो भी बहुत अच्छी बात है। अगर 8 9 भी किया तो भी कोई बात नहीं, कमेंट करके हमें जरूर बता दीजिएगा। और क्या करना है, अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल पे आए हैं और पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, तो क्या करना है आपको, नीचे आपको लाल डब्बा दिख रहा होगा, आप उस पर क्लिक कर दीजिए और साथ में एक बेल आइकॉन आ जाएगी, उस पर भी क्लिक कर देंगे तो क्या हो जाएगा, उससे हम जैसे ही अगली वीडियो आपको अपलोड करेंगे तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो और क्या करना है आपको, आप हमारे चैनल पे जाके PLAYLIST चेक कर सकते हैं, वीडियोस चेक कर सकते हैं, जो भी वीडियोस हैं, हो सकता हो कि आपके एग्जाम के लिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मिल जाएं। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।